Hey guys, welcome to my YouTube channel PKR Education. तो जल्दी से जल्दी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। Hey guys, welcome to my YouTube channel.
नमस्कार दोस्तों PKR Education में आपका स्वागत है। और आज हम फिर से आपके लिए अनुशासन एवं अपील नियम 1968 के बारे में बताने वाले हैं, D&AR के बारे में बताने वाले हैं। इससे पहले कि अगर आप मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और शेयर कर दें। ठीक है, तो चलते हैं आज के सवाल की ओर। आज का पहला सवाल है आपका, सील्ड कवर प्रोसीजर किन मामलों में अपनाई जाती है? सील्ड कवर प्रोसीजर किन मामलों में अपनाई जाती है? पहला, जब कर्मचारी के विरुद्ध D&AR की जांच प्रक्रिया चल रही हो या लंबित हो। दूसरा, जब कर्मचारी के विरुद्ध D&AR मामला खत्म हो चुका हो। तीसरा, जब कर्मचारी के विरुद्ध D&AR का कोई मामला न हो। चौथा, उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? एक नंबर। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? एक नंबर हो जाएगा। कहता है कि जब कर्मचारी के विरोध नहीं होगा, विरुद्ध होगा। ठीक है, जब कर्मचारी के विरुद्ध D&AR की जांच प्रक्रिया चल रही हो या लंबित हो, उस स्थिति में सील्ड कवर प्रोसीजर अपनाया जा सकता है। समझ गए? तो सील्ड कवर प्रोसीजर कब अपनाया जाता है? जब कर्मचारी के विरुद्ध D&AR की जांच प्रक्रिया चल रही हो। चलते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल कहता है, क्या वेलफेयर क्या वेलफेयर इंस्पेक्टर को D&AR केस में बचाव सलाहकार के रूप में कार्य करने की अनुमति दी जा सकती है? क्वेश्चन फिर से एक बार सुन लीजिए। क्या वेलफेयर इंस्पेक्टर को D&AR यानी अनुशासन एवं अपील नियम, किसके तहत? अनुशासन एवं अपील नियम के तहत केस में बचाव सलाहकार के रूप में कार्य करने की अनुमति दी जा सकती है? पहला ऑप्शन, हाँ दी जा सकती है, पर उस केस को उनके द्वारा पूर्व में डील नहीं किया गया हो। दूसरा ऑप्शन, हाँ दी जा सकती है, पर उस केस को उनके द्वारा पूर्व में डील किया गया हो। तीसरा ऑप्शन, नहीं दी जा सकती है। चौथा, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर होगा हाँ दी जा सकती है, पर उसके द्वारा उस केस को पूर्व में डील नहीं किया गया हो। ठीक है, उस केस को उनके द्वारा पूर्व में डील नहीं किया गया हो। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? एक नंबर सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगले सवाल की ओर चलते हैं। अगला सवाल कहता है आपका, सर्वोच्च अनुशासनिक प्राधिकारी कौन होता है? सर्वोच्च अनुशासनिक प्राधिकारी कौन होता है? पहला राष्ट्रपति, दूसरा महाप्रबंधक, तीसरा महाप्रबंधक रेलवे, मंडल महाप्रबंधक रेलवे और चौथा सीनियर डीएम। ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? राष्ट्रपति। इसका सही आंसर क्या होगा? राष्ट्रपति हो जाएगा। ठीक है, सर्वोच्च अनुशासनिक प्राधिकारी कौन होता है? राष्ट्रपति होता है। चलते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल कहता है राष्ट्रपति के आदेश के विरुद्ध अपील किसे की जा सकती है? यानी कि राष्ट्रपति जो आदेश दे देते हैं उनके विरुद्ध अपील हम किनके पास कर सकते हैं? पहला ऑप्शन नहीं की जा सकती है, दूसरा सर्वोच्च न्यायालय में की जा सकती है, तीसरा लोकसभा में की जा सकती है, चौथा लोकसभा में की जा सकती है पर संसद सत्र के दौरान। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? नहीं की जा सकती है। राष्ट्रपति अगर कोई आदेश दे देता है तो उनके विरुद्ध किसी भी प्रकार का अपील नहीं की जा सकती है। और सर्वोच्च अनुशासन प्राधिकारी कौन होता है? राष्ट्रपति जी होते हैं। चलते अगले सवाल की ओर। अगला सवाल कहता है किसी कर्मचारी को वेतन वृद्धि रोकने की पेनल्टी दी गई है लेकिन वह अभी प्रभाव में नहीं है, तो क्या उस कर्मचारी को पदोन्नत किया जा सकता है? पहला ऑप्शन हाँ किया जा सकता है, दूसरा नहीं किया जा सकता, तीसरा महाप्रबंधक के आदेश से किया जा सकता है, चौथा राष्ट्रपति के आदेश से किया जा सकता है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा? हाँ किया जा सकता है। इसका आंसर क्या आ जाएगा? हाँ किया जा सकता है। कहता है कि किसी कर्मचारी को वेतन वृद्धि रोकने की पेनल्टी दी गई है, किसी का इंक्रीमेंट काट लिया गया है लेकिन वो अभी प्रभाव में नहीं है। जैसे कि मान लीजिए किसी को छः महीने का इंक्रीमेंट, साल भर के लिए इंक्रीमेंट काटा जाता है, किसी का दो साल के लिए काटा जाता है, किसी का पाँच साल के लिए इंक्रीमेंट काटा जाता है। ठीक है, तो अगर वो इंक्रीमेंट जो काटा गया था, मान लीजिए साल भर के लिए काटा गया, तो वो एक साल पूरा हो गया है, इसके बाद क्या उसे पदोन्नत किया जा सकता है? बिल्कुल किया जा सकता है। इसका सही आंसर क्या होगा? किया जा सकता है। चौथा ऑप्शन जरा सा ध्यान दें। चौथा ऑप्शन में कहता है कि राष्ट्रपति के आदेश से किया जा सकता है। राष्ट्रपति जो आदेश दे देगा उसमें कुछ भी हो सकता है, किसी को भी क्षमा दे दिया जा सकता है। ठीक है, लेकिन इसका परफेक्ट आंसर जो होगा हाँ दिया जा सकता है। इसमें राष्ट्रपति का कोई ये नहीं है, ये एक रूल है कि अगर उनका जो वेतन कटौती किया गया था अगर वो प्रभाव में नहीं है तो उनको पदोन्नत किया जा सकता है। चलते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल कहता है कि रिटायर्ड एम्प्लॉय के आरोप पत्र के लिए कौन सा फॉर्म का उपयोग किया जाता है? रिटायर्ड कर्मचारी के आरोप पत्र के लिए कौन सा फॉर्म का उपयोग किया जाता है? पहला ऑप्शन एस एफ फोर्टीन, दूसरा एस एफ नाइन, तीसरा एस एफ अलेवन, चौथा एस एफ फाइव। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? S F fourteen. Retired कर्मचारी के लिए कौन सा प्रयोग किया जाता है? एस एफ फोर्टीन का प्रयोग किया जाता है। चलते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल कहता है संयुक्त कार्यवाही में D&AR के लिए कौन सा मानक फॉर्म का प्रयोग किया जाता है? जब कभी संयुक्त कार्यवाही होता है तो संयुक्त कार्यवाही के दौरान अनुशासन एवं अपील नियम जो था उसका कौन सा फॉर्म का प्रयोग किया जाता है? तो पहला ऑप्शन एस एफ टेन, दूसरा एस एफ टू, तीसरा एस एफ थ्री, चौथा एस एफ फोर। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? एस एफ टेन। संयुक्त कार्यवाही के दौरान एस एफ टेन का प्रयोग किया जाता है। एस एफ टेन का प्रयोग कब दिया जाता है? संयुक्त कार्यवाही के दौरान दिया जाता है। चलते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल कहता है कि अपील प्राधिकारी का पद रिक्त होने पर किसे अपील किया जाएगा? जब अपीलीय पदाधिकारी जो होता है उनका पद अगर रिक्त हो जाता है तो आप किनके पास अपील कर सकते हैं? पहला ऑप्शन अपील पदाधिकारी से उच्च पदाधिकारी को, दूसरा अपील पदाधिकारी से निम्न पदाधिकारी को, तीसरा सीधे महाप्रबंधक को, चौथा रेल मंत्रालय को। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? अपील प्राधिकारी से उच्च पदाधिकारी को। इसका एक नंबर सही आंसर होगा, ठीक है। तो जब अपील पदाधिकारी का पद रिक्त हो जाता है तो आप किसके पास अपील करेंगे? अपील पदाधिकारी से उच्च अधिकारी को। चलते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल है, क्या अनुशासन एवं अपील नियम के तहत कॉम्प्लीमेंट्री पास रोका जा सकता है? क्या अनुशासन एवं अपील नियम के तहत कॉम्प्लीमेंट्री पास रोका जा सकता है? पहला ऑप्शन नहीं रोका जा सकता, दूसरा रोका जा सकता है, तीसरा कोई खास नियम नहीं है, चौथा उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? नहीं रोका जा सकता। अनुशासन एवं अपील नियम के तहत कॉम्प्लीमेंट्री पास को नहीं रोका जा सकता। किस पास को नहीं रोका सकता D & AR के मामले में? कॉम्प्लीमेंट्री पास को D & AR के मामले में नहीं रोका जा सकता है। चलते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल कहता है आपका D & AR के किस नियम के तहत राष्ट्रपति से अपील की जा सकती है? D & AR के मामले में किस नियम के तहत राष्ट्रपति से अपील की जा सकती है? पहला ऑप्शन नियम सेवन, दूसरा नियम चौदह, तीसरा नियम इकतीस और चौथा नियम बत्तीस। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? नियम इकतीस। नियम इकतीस के तहत राष्ट्रपति से अपील की जा सकती है। अनुशासन एवं अपील नियम का नियम संख्या इकतीस कहता है कि आप राष्ट्रपति से अपील कर सकते हैं। चलते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल कहता है कि ए आर की नियुक्ति कितने दिनों के अंदर हो जानी चाहिए? ए आर ई किसकी नियुक्ति? ए आर ई जो डिफेंस काउंसलर होते हैं, ठीक है। ए आर ई कौन होते हैं? डिफेंस काउंसलर होते हैं। उनकी नियुक्ति कितने दिनों के अंदर हो जानी चाहिए? पहला ऑप्शन जांच अधिकारी की नियुक्ति से बीस दिन के अंदर, दूसरा जांच अधिकारी की नियुक्ति से बीस दिन पहले, तीसरा पद खाली नहीं हो सकता, चौथा उपरोक्त में से कोई नहीं। तो संतावन का सही आंसर क्या हो जाएगा? जांच अधिकारी की नियुक्ति से बीस दिन के अंदर, यानी इसका एक नंबर आंसर सही होगा, ठीक है। जब जांच अधिकारी की नियुक्ति होती है उसके बीस दिन के अंदर जो है ए आर ई की नियुक्ति यानी डिफेंस काउंसलर की नियुक्ति हो जानी चाहिए। चलते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल कहता है माइनर पेनल्टी जारी करने हेतु कौन सा फॉर्म का इस्तेमाल किया जाता है? माइनर पेनल्टी दो बताए हैं आपको, एक माइनर और एक मेजर, ठीक है।
माइनर मतलब छोटा, मेजर मतलब बड़ा, ठीक है। तो माइनर पेनल्टी के लिए कौन सा फॉर्म उपयोग किया जाता है? पहला एस एफ अलेवन, दूसरा एस एफ सिक्स, तीसरा एस एफ नाइन, चौथा एस एफ टेन। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? S F eleven. Minor penalty के लिए एस एफ अलेवन दिया जाता है। समझ गए? चलते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल कहता है आपका D & AR 1968 के तहत अपील किस नियम के तहत किया जाता है? अपील एवं अनुशासन नियम का कौन सा नियम है जिसके तहत अपील करने का प्रावधान दिया गया है? अनुशासन एवं अपील नियम का कौन सा नियम है? नियम संख्या जो है, किस नियम संख्या के तहत आप अपील कर सकते हैं? पहला नियम संख्या अठारह, दूसरा नियम संख्या बारह, तीसरा नियम संख्या चार, चौथा नियम संख्या नौ। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? नियम संख्या अठारह। नियम संख्या अठारह के तहत आप अपील कर सकते हैं। D&AR 1968 के तहत नियम संख्या जो अठारह का उसमें प्रावधान दिया गया है उसके तहत आप अपील कर सकते हैं। चलते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल कहता है कि अनिवार्य सेवानिवृत्ति एवं दंड, अनिवार्य सेवानिवृत्ति दंड अधि आरोपित होने पर कर्मचारी को कितने दिनों तक रेल आवास रोकने की अनुमति दी जा सकती है? क्या कह रहा है? अनिवार्य सेवानिवृत्ति दंड अधिरोपित होने पर कर्मचारी को कितने दिनों तक रेल आवास रोकने की अनुमति दी जा सकती है? यानी कि कर्मचारी जब उसको अनिवार्य सेवानिवृत्ति का जब उसको दंड प्राप्त हो जाता है, ठीक है, तो कर्मचारी रेल क्वार्टर को कितने दिनों तक वो रख सकता है? कितने दिनों तक? पहला ऑप्शन चार माह तक, दूसरा छह माह, तीसरा नौ माह और चौथा एक साल। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? चार माह। अनिवार्य सेवानिवृत्ति दंड अधिरोपित होने पर कर्मचारी को चार माह तक रेल आवास रोकने की अनुमति प्राप्त है, मतलब दी जा सकती है, ठीक है, मैक्सिमम चार माह। चल तो दोस्तों आज का ये अंतिम सवाल था और जल्दी से जल्दी कमेंट सेक्शन में जाएँ और वहाँ बताएँ कि ये वीडियो आपको कैसे लगे और लाइक कर दें, शेयर, शेयर कर दें और।
तो दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, सबसे पहले मेरे चैनल PKR Education को सब्सक्राइब करें।